Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको CPR के बारे में बताऊंगी। CPR क्या होता है, इसका कब यूज़ किया जाता है, इसके यूज़ करने से बेनिफिट क्या होते हैं, किस तरीके से CPR दिया जाता है, इसके बारे में बताऊंगी। तो आज का टॉपिक है CPR के बारे में। तो सबसे पहले तो यही बात करेंगे CPR क्या होता है। तो सबसे पहले तो CPR का मतलब होता है Cardiopulmonary Resuscitation, ठीक है। अब ये क्या होता है, CPR कब दिया जाता है। अब मान लीजिए आप कहीं भीड़ भाड़ वाली जगह पर हैं और वहाँ पे कोई इंसान है, उसको सांस लेने लेने में प्रॉब्लम हो रही हो और जिसकी वजह से क्या होता है, वो अचानक से बेहोश होकर ज़मीन पर गिर जाता है। अब ऐसी सिचुएशन बनी अचानक से, अब क्या करेंगे? अभी अचानक से डॉक्टर अवेलेबल तो नहीं होगा, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले उसे उस भीड़ वाली जगह से निकाल के अच्छी जगह पर ले जाएंगे जहाँ भीड़ ना हो रही हो, और फिर उसे देंगे CPR। CPR क्या है, उसके चेस्ट पर हार्डली पुश करना होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है उसकी बॉडी में वो दोबारा से रीस्टार्ट हो जाए। क्या होता है, इस तरीके की सिचुएशन जब बनती है तो क्या होता है, उसका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो रुक जाता है। तो जब हम CPR देते हैं किसी को तो क्या होता है, वो ब्लड फ्लो जो है बॉडी में वो दोबारा से वापस आ जाता है, ठीक है, रीस्टार्ट हो जाता है। जब तक अब उसको मेडिकल असिस्टेंस के लिए ले जाएंगे, मेडिकल डॉक्टर के पास ले जाएंगे, तब तक हम ये CPR अगर दे देते हैं उसे तो उसका जो सांस जो वो लेने में तकलीफ़ हो रही थी जिसकी वजह से वो गिर गया था, वो ठीक हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले कोई भी इंसान अगर ऐसे गिरे तो कभी घबराना नहीं चाहिए और उसे CPR देना चाहिए। अब इसे दिया कैसे जाता है, इसके क्या स्टेप्स रहेंगे, इनके बारे में आपको बताते हैं। देखिए, सबसे पहले तो तो जब कभी भी ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो रही हो तो क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो इमरजेंसी कॉल कर देना चाहिए। उसके बाद CPR अगर आप उस पेशेंट को दे देते हैं तो तब तक क्या होगा, उसकी ब्लड सर्कुलेशन दोबारा से स्टार्ट हो जाएगी और वो सांस ले पाएगा, ठीक है। अब इसके स्टेप्स क्या क्या हैं इनके बारे में बताती हूँ। देखिए, CPR का एक इजी इजी वे है जिसे कहते हैं C-A-B, ठीक है। C-A-B यानी compression, airway और breathing. कंपैरिजन compression में क्या होता है, जो अपना चेस्ट है, मतलब उस पेशेंट का चेस्ट है, उसको हार्डली और फास्टली पुश करना है, इतनी देर तक पुश करना है कि उसकी जो सांस है वो वापस आ जाए, ठीक है। अब क्या करना है, उसकी जो चिन है, चिन और माउथ, मतलब क्या होना चाहिए, जो माउथ है उसका वो थोड़ा खुला होना चाहिए, जिसकी वजह से क्या हो, जो बाहर की एयर है वो उसके माउथ में जा सके, ठीक है। तो ओपन होगा उसका माउथ तो airway क्लियर रहेगा, ठीक है। फिर भी अगर नहीं होता है ठीक से तो क्या करना है, आपको breathing देनी है, मतलब mouth-to-mouth उसको ब्रीथ देना है, जिससे क्या होगा, वो ईजीली सांस ले पाएगा, ठीक है। इस तरीके से C-A-B follow अगर आप करते हैं तो वो ईजीली वर्क करेगा।
ठीक है, तो इसमें क्या रहता है मेन, पुश आपने किया, अगर बाय चांस फिर भी नहीं हो रहा है, वो फिर भी सांस नहीं ले पा रहा है, उसकी नहीं जो ब्रीथ है वो हो पा रही है, तो आपको ब्रीथिंग देनी होगी, माउथ टू माउथ उसे देना होगा। आ, तो क्या होगा, माउथ टू माउथ रेस्क्यू जब आप करेंगे तो उसकी जो सांस है वो वापस आ जाएगी। तो हमेशा याद रखें CPR का सबसे ईजी वे है C-A-B। अगर आप इसे फॉलो करेंगे तो ये जो स्टेप है वो अगर आप फॉलो करेंगे तो बिल्कुल वो ठीक हो जाएगा। देन देखिए उसके बाद आपको एक बार में मतलब hundred to one twenty times per minute इतनी जल्दी जल्दी उसके चेस्ट को सेंटर पे पुश करना है हार्डली कि मतलब वो तुरंत जो सर्कुलेशन है वो वापस आ सके। इस तरीके से ये जो एरो है इस तरीके से हैंड्स को इस तरीके से रख के आपको पुश करना है one hundred to one twenty times per minute, ठीक है। तो अगर आप ये साइकिल फॉलो करते हैं पर मिनट पे तो उसकी जो प्रॉब्लम हुई है breathing की वो वापस आ जाएगी, ठीक है। उसको जो सांस लेने में प्रॉब्लम हुई थी जिसके कारण वो बेहोश हुआ था, तो वो ऐसे करने से जो सर्कुलेशन है वो ठीक होगा, तो वो इंसान जो है सांस ले पाएगा। अब इसे याद करना CPR को क्यों ज़रूरी है? देखिए, ऐसी कुछ छोटी-छोटी चीज़ों से सबको अवेयर रहना बहुत ज़रूरी है, जिसकी वजह से कभी भी किसी जगह पे ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है तो आप एज अ फर्स्ट एड उसे दे सकें, ठीक है। तो ये जो CPR है वो तभी दिया जाता है जब किसी इंसान को चॉकिंग हो जाती है, airway की जो चॉकिंग हो जाती है, तब ये CPR दिया जाता है, ठीक है। अगर आप ये जानते हैं तो देखिए क्या कर सकते हैं आप अपने फ्रेंड की, फैमिली की या किसी भी अनजान पर्सन की लाइफ सेव कर सकते हैं, ठीक है। मेडिकल इमरजेंसी जैसा आप वर्क कर सकते हैं, ठीक है। जो भी एयर चौक हुई है विक्टिम की उसे अनब्लॉक कर सकते हैं CPR देने के बाद, ठीक है। तो CPR जब आप देते हैं तो जो अनब्लॉक हो जाएगी ना, उसकी सांस लेने का जो airway है वो अनब्लॉक हो जाएगा, पूरा जो चॉकिंग हो गई है वो अनब्लॉक हो जाएगा और उसके बाद वो सांस ले पाएगा। CPR तभी दिया जाता है जब किसी इंसान को सफोकेशन की वजह से वो ज़मीन पे गिर गया है या वो उसे सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप अगर CPR देते हैं तो एज अ फर्स्ट एड ये काम करेगा उस पर्सन के लिए, ठीक है। तो हमेशा याद रखना है कभी भी ऐसी सिचुएशन आती है तो आप उसे CPR देते हैं तो जो भी उसका airway चौक हुआ है उसे अनब्लॉक करने में ये बहुत हेल्प करता है। और इसका साइकिल जो है one hundred to one twenty per minute रहता है। अगर आप इसे फॉलो करके ठीक से करते हैं, उसको हार्ड हा, जो हार्डली पुश करते हैं उसके चेस्ट पे, तो CPR सक्सेसफुली उसको जा सकता है, वो सांस जो है वो ले सकता है दोबारा से। तो रिसर्च बताती है कि अगर किसी इंसान को हार्ट अटैक आ गया हो और उसे जल्द से जल्द CPR ना दिया जाए तो हो सकता है उसकी लाइफ भी ख़तरे में आ जाए।
तो अगर इमीडिएटली उसे CPR दिए, दे दिया जाता है तो वो इस रिस्क से बाहर आ सकता है। जैसे कि किसी को पहले से हार्ट अटैक आ चुका है और उसके बाद वो उसे ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है तो अगर टाइम पर उसे CPR ना दे जाए, दिया जाए तो उसकी जान भी जा सकती है। तो CPR जो फर्स्ट एड का काम करता है तो इसीलिए सबको इसके बारे में पता होना चाहिए कि CPR कैसे दिया जाता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि CPR के बारे में सबको पता होना चाहिए, ठीक है। तो CPR के बारे में आज बताया आपको कि CPR किस तरीके से वर्क करता है, कैसे आप इसे दे सकते हैं। इसका वो जो साइकिल रहता है वो one hundred to one twenty पर मिनट रहता है और आपको चेस्ट पर हार्डली और फास्टली पुश करना होता है उस इंसान को, और अगर वो वर्क ना करे तो आप C-A-B भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। C-A-B जो था वो था कंप्रेशन airway ब्रीथ, ठीक है। अगर वो तब भी काम नहीं करता है तो आप mouth-to-mouth वाला रेस्क्यू भी कर सकते हैं, उसके बाद वो सांस ले सकता है। तो CPR के बारे में क्लियर हो गया होगा, CPR की सिचुएशन क्या रहती है और आप कब इसे अप्लाई कर सकते हैं किसी पर्सन पे। So thank you.